नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका CricBrain यूट्यूब चैनल पर। श्रीलंका और जिम्बाब्वे के बीच जो फर्स्ट ओडीआई मैच खेला जाएगा वो हम इस वीडियो के अंदर कवर करने वाले हैं। हर एक प्लेयर के बारे में डिटेल में बात करेंगे, कौन सी टीम स्ट्रॉन्ग है, किस टीम से थोड़े ज़्यादा प्लेयर्स हमें टीम के अंदर रखना चाहिए, कैप्टन वाइस कैप्टन की सबसे बेहतरीन चॉइसेस कौन से प्लेयर्स हैं, तो सब कुछ हम डिस्कस करने वाले हैं। वीडियो अगर आपको इंपॉर्टेंट लगे, अच्छा लगे तो वीडियो को लाइक करके आप चैनल को सब्सक्राइब भी कर सकते हैं। चलिए सीधा मैच पर फोकस करेंगे। उसके पहले जो भी दोस्त वीडियो को पहली बार देख रहा है उसको मैं बता दूं, टेलीग्राम चैनल की इंपॉर्टेंस है, क्योंकि टेलीग्राम पे फाइनल टीम टॉस के अकॉर्डिंग मैं आपको प्रोवाइड करूंगा। और आज के मैच में चेंजेस हो सकते हैं, लाइनअप जो ऑफिशियल लाइनअप आएगी थोड़ा और कंफर्म हमें होगा कि कौन से प्लेयर्स खेल रहे हैं, किसकी फर्स्ट बॉल है, किसकी सेकंड बॉल है। थोड़ा और कंफर्मेशन के लिए आप टेलीग्राम चैनल ज्वाइन कर सकते हैं। डिस्क्रिप्शन में भी लिंक है, कमेंट सेक्शन में भी है। I hope आप ज्वाइन कर चुके हैं। चलिए सीधा मैच पर फोकस करेंगे और वेन्यू की बात करें, आर प्रेमादास स्टेडियम में मैच खेला जाएगा जो कि कोलंबो में है। जिम्बाब्वे श्रीलंका आ रही है मैचेस खेलने के लिए। यहाँ की पिच बैटिंग फ्रेंडली सरफेस है, साथ ही साथ स्पिनर्स और सीमर्स दोनों ने अच्छा किया है। तो ओवरऑल आपको एक बैलेंस टीम बनानी है। हम उम्मीद कर रहे हैं जो भी टीम फर्स्ट बैट कर रही है 250 के आसपास स्कोर कर सकती है। श्रीलंका अगर फर्स्ट बैट कर रही है, हो सकता है श्रीलंका 280 से 300 के आसपास भी टच कर जाए, क्योंकि श्रीलंका का होम ग्राउंड है, थोड़ा फ़ायदा होने उसका रहने वाला है। चलिए यहाँ पे बात करें लास्ट मैच कब खेला गया है। लास्ट आपको याद है एशिया कप, इंडिया और श्रीलंका का मैच, श्रीलंका को 50 पे ऑल आउट इंडिया ने कर दिया था और आसानी से 10 विकेट से मैच को जीता था। सारे 10 के 10 विकेट पेसर्स ने निकाले। आपको याद है सिराज और बुमराह ने काफ़ी कमाल उस मैच के अंदर किया था। उसके पहले ये भी एशिया कप का मैच और यहाँ पे दो सौ पैंसठ बनाए बांग्लादेश, इंडिया। यहाँ पे बांग्लादेश छः रन से मैच जीत गया था। यहाँ पे आप देखें ग्यारह विकेट पेसर, छः विकेट स्पिनर। उसके पहले वाला मैच की बात करें तो 2023 में ही ये मैच खेला गया था। यहाँ पे दो सौ बावन बनाए पाकिस्तान ने और मैच यहाँ पे टाई हो गया था। डीएलएस से श्रीलंका ने मैच को जीत लिया। सात विकेट पेसर, छः विकेट स्पिनर। अब हम दोस्तों फोकस करते हैं थोड़े आज के मैच के ऊपर। पिछले मैचेस में क्या हुआ है वो तो बहुत ज़्यादा मैटर नहीं करता है। ऑफिशियल जो पिच रिपोर्ट आएगी थोड़ा कंफर्मेशन उससे हमें मिलेगा। यहाँ पे देखें एक मैच जिम्बाब्वे ने जीता है और श्रीलंका ने दो मैचेस जीते हुए। लास्ट जो हेड टू हेड खेला गया है वहाँ पे श्रीलंका ने काफ़ी कंफर्टेबली और जिम्बाब्वे को हराया हुआ है। तो ओवरऑल अगर आप देखेंगे ना तो वो जिम्बाब्वे के कंपैरिजन में श्रीलंका काफ़ी ज़्यादा स्ट्रॉन्ग है। चलिए श्रीलंका से ही शुरुआत करते हैं, स्ट्रॉन्ग टीम जौन सी है। यहाँ पे अगर आप बात करें स्क्रीनशॉट ले सकते हो, लगभग यही प्लेयर्स खेलते हुए नजर आएंगे और बैटिंग ऑर्डर के अकॉर्डिंग ये मैंने आपको अरेंज करके बताया हुआ है, तो अगर आपको स्क्रीनशॉट लेना है तो ले सकते हो। चलिए शुरुआत करेंगे पथुम निशंका के साथ। अच्छा प्लेयर है, अड़तीस का एवरेज है, रिसेंट फॉर्म थोड़ा ख़राब जरूर हुआ है लेकिन यार अच्छा किया, अच्छा किया है। और वर्ल्ड कप में भी अगर आप देखें कुछ मैचेस ख़राब हुए, उसके बाद लगातार फॉर्म में आए, लगातार फिफ्टीज़ भी मारी है, तो बहुत अच्छा प्लेयर है। तो क्या करना चाहिए, टीम के अंदर रखो, कैप्टन वाइस कैप्टन नहीं कर रहे, नहीं कर रहे हैं क्योंकि सामने वाली टीम भी बहुत ज़्यादा वीक नहीं है। अगर आप जिम्बाब्वे से भी बात करें ना, एनगराबा और मुजरवानी ने बहुत सारे विकेट्स निकाले रिसेंटली। आयरलैंड वाली सीरीज़ की भी बात करो, उसके पहले जो भी मैचेस खेले शुरुआत के विकेट्स उन्होंने आसानी से चटकाए हुए हैं। तो निशंका थोड़ा सा रिस्क रहेगा, कहीं जल्दी आउट हो जाते हैं, इसलिए कैप्टन वाइस कैप्टन हम नहीं कर रहे हैं, टीम के अंदर रखेंगे। अविष्का फर्नांडो की बात करें, चौंतीस का एवरेज, अच्छा प्लेयर है, बेहतरीन प्लेयर है, लेकिन रिसेंटली कुछ भी नहीं किया, दूर दूर तक नहीं किया है। और वर्ल्ड कप भी अगर आप देखें तो वहाँ पे कुछ मैचेस में खिलाया है, कभी नहीं खिलाया है, कभी आप देखें देवत करुणा रत्ने से ओपन कराई है, कभी कुशल परेरा से, तो लगातार इनको मौका नहीं मिला इसलिए उतना बेहतर नहीं कर पाया। बाकी ओवरऑल एवरेज देखोगे तो चौंतीस का है, चौंतीस का एवरेज ठीक ठाक तरीके से अच्छा होता है, तो आप करुणा रत्ने को रख सकते हो अगर फर्स्ट बैट आ रही है, पीछे बैट आ रही है तो रेगुलर खेल नहीं रहे, प्रेशर में फिर थोड़ा विकेट खो के दे सकते हैं। कुशल मेंडिस की बात करें बत्तीस का एवरेज, रिसेंट फॉर्म ठीक है यार, टी ट्वेंटी आई में तो बहुत कमाल करते हैं, ओडीआई में उतना ज़्यादा कमाल नहीं करते हैं, उतना ज़्यादा नहीं करते हैं। बत्तीस का एवरेज है, टीम के अंदर रखो, वाइस कैप्टन करना कर सकते हो क्योंकि विकेट कीपिंग से थोड़े बहुत पॉइंट और कुछ रन करके आपको दे सकते हैं। समर विक्रमा की बात करें अड़तीस का एवरेज, बहुत इंप्रेस किया है यार इस प्लेयर ने, और अगर आपने वर्ल्ड कप देखा हो वहाँ पे भी अच्छा किया है, यंग प्लेयर है लेकिन लगातार अच्छा कर रहा है, तो समर विक्रमा हर कंडीशन में आप रखना। विकेट कीपिंग तो मेंडिस ही करेंगे, विकेट कीपिंग सेक्शन में समर विक्रमा भी है, लेकिन बैटिंग बहुत तगड़ी है, कुछ अच्छा करके आपको दे सकते हैं। चरित असलंका पचास मैचेस में चालीस का एवरेज, रिसेंट फॉर्म भी आप देखो वर्ल्ड कप के एक मैच के अंदर फाइनली सेंचुरी भी लगा दी थी, हमें विन कराया था। आज के मैच में भी अच्छी चॉइस बन रहे हैं, फर्स्ट बैट आए तो थोड़ी और अच्छी चॉइस आएंगे, पीछे बैटिंग आ रही है हो सकता है थोड़ा कम मौका रहे, वहाँ पे आप ड्रॉप करके चल सकते हो। चालीस का एवरेज है, सबसे बेहतरीन एवरेज है असलंका का, लेकिन बैटिंग ऑर्डर पे थोड़ा सा डिपेंड करता है। नेक्स्ट बात करें सहान के बारे में, सत्तावन का एवरेज, एक्सपीरियंस नहीं है यार, और एक्सपीरियंस नहीं है तो मैं फिलहाल नहीं रख रहा हूँ। जो प्लेयर एक्सपीरियंस नहीं होते ना उनका थोड़ा सा डिपेंड करता है कि मौका कितना टीम दे रही है। अगर शुरुआत के ओवर में पिटाई हो गई तो फिर मौका कम मिलेगा, और अगर श्रीलंका आसानी से मैच जीत रहा होगा तो फिर थोड़ा मौका ज़्यादा मिल सकता है। तो फिलहाल हम देखेंगे कि मौका कितना मिल रहा है, सेकेंड मैच से फिर हम ट्राई कर सकते हैं। शनाका की बात करें तेईस का एवरेज, यार वापसी कर रहे हैं, और बैटिंग तो बहुत अच्छी की नहीं है ओडीआई के अंदर, एक मैच अच्छा किया था वर्ल्ड कप के अंदर, उसके बाद इंजर्ड होकर बाहर चले गए थे। बॉलिंग से आप एक दो विकेट की उम्मीद कर सकते हो, कुछ ओवर्स डालते हुए नजर आएंगे। तो क्या पूरी तरीके से फिट है ये कहना भी मुश्किल है कि बॉलिंग करेंगे या नहीं करेंगे। फिलहाल मैं नहीं रख रहा हूँ टीम के अंदर क्योंकि रिसेंटली बहुत कम मैचेस खेले हुए हैं। अगर हमारे पास और बेहतर चॉइस नहीं है तो फिर हम इनके साथ जा सकते हैं। वनिंदु हसरंगा वापस आ चुके हैं भाई, तेईस का एवरेज है, सड़सठ विकेट निकाले हैं, लगातार अच्छा किया है, बहुत अच्छा किया है, और कैप्टन वाइस कैप्टन की चॉइस है, ऑब्वियस सी बात है, सबको पता है कैप्टन वाइस कैप्टन की बढ़िया चॉइस है। वाइस कैप्टन आप रख सकते हो, कैप्टन रखना है तो कैप्टन भी रख लो, लेकिन बैटिंग से फिर आप उम्मीद मत रखना क्योंकि बैटिंग ऑर्डर बहुत नीचे है और जिम्बाब्वे इतने विकेट गिरा पाएगा पाँच छः सात, ये कहना थोड़ा सा मुश्किल रहेगा। फर्स्ट बैट आ रही है अगर श्रीलंका की तो फिर भी चांसेस है, पीछे तो फिर बैटिंग नहीं आएगी। बॉलिंग के दम पे दस ओवर्स हैं, दो से तीन विकेट के आसपास हो सकते हैं। वाइस कैप्टन कैप्टन रख सकते हो। तीक्षणा की बात करें पैंतीस मैचेस में पचास विकेट, रिसेंट फॉर्म यार बहुत ज़्यादा ख़राब है भाई, ख़राब है। वर्ल्ड कप में भी कुछ नहीं किया है, टी ट्वेंटी आई में भी कुछ नहीं किया है। टीम थोड़ा मौका तो अच्छा खासा देती है, शुरुआत में भी कई बार ओवर दे देती है, तो अगर विकेट मिलेगा तो शुरुआत में ही ले जाएंगे, बाकी बहुत ज़्यादा उम्मीदें हम नहीं कर रहे हैं। लंका की पिच है इसलिए थोड़ा बहुत कुछ कर सकते हैं, अगर सामने कोई दूसरी पिच होती तो वहाँ पे तो फिर मैं बिल्कुल उम्मीद नहीं करता क्योंकि फॉर्म तो बिल्कुल ही नहीं चल रहा है। तो फर्स्ट बॉल आ रही है तो रख सकते हो क्योंकि फर्स्ट बॉल में चांसेस है। जो जिम्बाब्वे टीम है सात आठ नौ विकेट भी खो सकता है, तो एक आध दो विकेट इनको मिल जाएंगे।
चमीरा की बात करें, वापसी कर रहे हैं फोर्टी नाइन मैचेस में fifty two wicket, recent form ठीक है, डेथ ओवर्स डालते हुए नजर आएंगे। डेथ के लिए इनके पास दो बॉलर्स ही है। यहाँ पे आप देखोगे मधुशंका के साथ चमीरा ज़्यादातर डेथ डालते हैं, कई बार तीक्ष्णा को भी पकड़ा देते हैं, तो तीक्ष्णा इसलिए भी इंपॉर्टेंस हो जा, इंपॉर्टेंट हो जाते हैं फर्स्ट बॉल के अंदर, क्योंकि कई बार लास्ट में ओवर्स मिल जाते हैं। मधुशंका चमीरा दोनों की इंपॉर्टेंस है। मधुशंका को तो सब जानते हैं भाई, वर्ल्ड कप में आग लगाई हुई थी प्लेयर ने, बिल्कुल टीम के अंदर रखो। वाइस कैप्टन कर सकते हो अगर आपको कोई प्लेयर नहीं मिल रहा है, डिफरेंट करना है तो फर्स्ट बॉल के अंदर वाइस कैप्टन आप कर सकते हो। चलिए अब हम बात करें जिम्बाब्वे की पॉसिबल इलेवन। स्क्रीनशॉट आप इसका भी लेके रख सकते हो, बैटिंग ऑर्डर के अकॉर्डिंग ये भी है। और बाकी शुरुआत करेंगे हम प्लेयर्स के बारे में। शुरुआत करें गम्बी के साथ, उनतीस का एवरेज है यार, और रिसेंट फॉर्म तो ठीक है, लेकिन एक्सपीरियंस हल्का सा कम है, और सामने वाली टीम के पास मधुशंका शुरुआत में आएंगे, चमीरा शुरुआत में आएंगे, तो हो सकता है कहीं शुरुआत में अपना विकेट ना खो दे, इसलिए फिलहाल मेरी टीम में नहीं है। इरविन की बात करें, तैंतीस का एवरेज, सबसे ज़्यादा एक्सपीरियंस प्लेयर, तीन हज़ार के ऊपर रन है, बहुत सारे रन इन्होंने किए हुए हैं। रिसेंट फॉर्म थोड़ा ख़राब चल रहा है। अगर आपको बांग्ला जो जिम्बाब्वे है उससे किसी एक बैट्समैन को ट्राई करना है तो इरविन को आप रख सकते हो, कई बार बहुत बड़ी पारी खेल के भी दे सकते हो। तो स्मॉल लीग में अगर नहीं रखना है ना तो ग्रैंड लीग में तो ज़रूर ट्राई करना। नेक्स्ट बात करें कैटानो, पंद्रह का average, inexperience player, grand league में रखो। सिकंदर रजा 139 मैचेस, पिचासी विकेट निकाले हैं, सैंतीस का एवरेज। रिसेंट फॉर्म भी आप देखो अच्छा चल रहा है, पिछले कुछ टाइम से थोड़े से विकेट्स कम मिले, आयरलैंड वाली सीरीज़ में भी थोड़े विकेट्स कम मिले। आज के मैच में मुझे थोड़ी इंपॉर्टेंस ज़्यादा दिख रही है, क्योंकि जो भी वीक टीम होती है ना, वहाँ का अगर कोई एक इंपॉर्टेंट बैट्समैन है, अगर उसका स्ट्रॉन्ग टीम से मैच है तो उसकी इंपॉर्टेंस बहुत ज़्यादा होती है, वो थोड़ा और जिम्मेदारी के साथ खेलता है। पूरे दस ओवर्स के आसपास ये डालेंगे, क्योंकि आपको विलियम्स भी नहीं देखने को मिल रहा है और बैटिंग भी थोड़ी समझदारी से करेंगे। तो कैप्टन वाइस कैप्टन की सबसे बेहतर चॉइस है। मौके के अकॉर्डिंग भी देख लो, प्लेयर वाइज भी देख लो, सैंतीस का एवरेज है। नेक्स्ट बात करें रेयान बल, अच्छा प्लेयर, फोर्टी नाइन मैचेस, पच्चीस का एवरेज, बैटिंग आपको अच्छी खासी करके देंगे और पचास ओवर का मैच है तो कुछ ओवर्स तो है ही, कुछ ओवर्स तो हैं ही, तीन से चार ओवर तो आसानी से डालते हुए नजर आएंगे। टी ट्वेंटी ही होता तो कई बार फिर ओवर्स नहीं मिलते, यहाँ पे चांसेस रहेंगे। शुम्बा यार एक्सपीरियंस नहीं है, नहीं कर रहे ट्राई। मैडेंडे की बात करें, सत्ताईस का एवरेज, फर्स्ट बैट आ रही है, डिफरेंट प्लेयर अगर आपको रखना है विकेट कीपिंग सेक्शन से तो मैडेंडे को रख सकते हो। ज़्यादातर जब जिम्बाब्वे कोलैप्स करती है शुरुआत के विकेट जल्दी गिरते हैं, बंदा पारी को संभाल लेता है, लास्ट सीरीज में भी आपने देखा होगा। जोंगवे की बात करें यार थोड़ा मौका कम मिलता है, कई बार बॉलिंग मिलती है कई बार नहीं मिलती है। बैटिंग ऑर्डर आप देख रहे हैं काफ़ी ज़्यादा नीचे है, तो मेरी टीम में नहीं है। मस्काजिया की बात करें, सैंतीस मैचेस में इकतीस विकेट। श्रीलंका ज़्यादा फंसेगी नहीं स्पिनर्स के सामने, श्रीलंका की पिचेस पे ही मैच है, क्या आप उन, उनको स्पिनर्स पे स्ट्रगल करा पाओगे? बहुत मुश्किल है। सिकंदर रजा के पास थोड़ी क्वालिटी है और प्लस पॉइंट है बैटिंग भी है, इसलिए वो थोड़ा बढ़िया चॉइस है। मस्काजिया के साथ नहीं जा रहा है। मुजरवानी रिसेंट फॉर्म बहुत अच्छा, रखो भैया टीम के अंदर, फर्स्ट बॉल में भी रखो, सेकंड में भी रखो। लोग गलती करेंगे सेकंड में ड्रॉप कर देंगे, सेकंड में भी रखो यार, पावर प्ले में बहुत अच्छी बॉलिंग इनकी चल रही है। एनगराबा सबके पास है और ऑब्वियसली बात है हमारे पास भी रहेंगे। ग्रैंड लीग में अगर फर्स्ट बॉल आ रही है ना जिम्बाब्वे की, तो दोनों को आप कैप्टन वाइस कैप्टन करके एक डिफरेंट टीम भी बना सकते हो। चलिए अब स्मॉल लीग में कैप्टन वाइस कैप्टन की बात करें, safe captain vice captain Sikandar Raza और हसरंगा के साथ आप जाओ। ग्रैंड लीग में डिफरेंट करना है, मधुशंका, रियान बल और कुशल मेंडिस, ये तीन चॉइसेस हैं। अब हम फिक्स प्लेयर्स की भी बात करें, विकेट कीपिंग सेक्शन से कुशल मेंडिस के साथ ही जाओ यार, ज़्यादा अच्छा प्लेयर है और जिम्बाब्वे के थोड़े ज़्यादा विकेट्स गिरने के चांसेस भी हैं, तो स्टंपिंग और कैचेस भी थोड़े इनके पास ही ज़्यादा आएंगे। बैटिंग सेक्शन से बात करें तो निशंका और रियान बल, रियान बल कुछ ओवर्स भी करके देंगे। इसके अलावा सिकंदर रजा, वनिंदु हसरंगा, एनगराबा और मधुशंका, ये आपको दिख रहे हैं लगभग सात प्लेयर्स, ये आपकी मैक्सिमम टीम में रहना चाहिए। डिफरेंट प्लेयर के नहीं ट्राई कर सकते। चमीरा काफ़ी टाइम के बाद वापसी कर रहे हैं, तो पहले मैच में मैं पूरी टीम्स के अंदर नहीं रख रहा हूँ, बाकी फर्स्ट बॉल आ रही है तो ज़्यादातर टीम्स के अंदर आप रखें। समर विक्रमा, ब्लेसिंग मुजरवानी, यहाँ पे आप वेला लागे को देख सकते हो और असलंका, वेला लागे पे वेला लागे पे भी थोड़ी नज़र बनाना, क्यों बनाना, श्रीलंका में मैच है और श्रीलंका में आपको याद होगा जो लंका प्रीमियर लीग थी वहाँ पे भी अच्छे खासे विकेट्स, और जो आपको याद होगा जो एशियन गेम्स वाले, सॉरी एशिया कप वाले जो मैचेस थे वहाँ पे भी बंदे ने कमाल किया था। श्रीलंका की पिच पे खतरनाक हो जाता है, तो अगर स्मॉल लीग में आप मैनेज नहीं कर पा रहे हो, कर पा रहे हो तो भी अच्छी बात है, तो ग्रैंड लीग में एटलीस्ट रख लेना। चलिए यहाँ पे बात करें स्मॉल लीग में चमीरा, इरविन और मुजरवानी, ये तीन चॉइसेस हैं जो थोड़ा सा लो सिलेक्शन में आपको डिफरेंट करोगे तो आपको विन करा सकते हैं। I hope आप समझ गए। अब हम दोस्तों बात करेंगे हमारी स्मॉल लीग की टीम के बारे में। उसके पहले वीडियो अगर आपको हेल्पफुल लग रहा है, पसंद आ रहा है, तो वीडियो को लाइक करके चैनल को आप सब्सक्राइब कर सकते हैं। चलिए दोस्तों अब हमारी टीम के बारे में हम बात करेंगे। उसके पहले वीडियो अगर आपको हेल्पफुल लग रहा है, पसंद आ रहा है, तो वीडियो को लाइक भी कर सकते हो। साथ ही साथ टेलीग्राम अगर ज्वाइन नहीं किया तो टेलीग्राम चैनल का पार्ट भी आप बन सकते हैं। डिस्क्रिप्शन में भी लिंक है, कॉमेंट सेक्शन में भी है और बाकी सर्च करके भी आ सकते हो। ये वाला टेलीग्राम चैनल है जो आपको स्क्रीन पर दिख रहा है। चलिए टीम पे फोकस करते हैं, शुरुआत करेंगे विकेट कीपिंग सेक्शन के साथ। और यहाँ से मेरे पास कुशल मेंडिस, समर विक्रमा दोनों हैं। क्या दोनों को हर कंडीशन में रखना है? समर विक्रमा को चेजिंग में थोड़ा ड्रॉप करने के बारे में भी सोच सकते हो। टू डाउन बैटिंग है तो अगर जिम्बाब्वे बहुत ही कम स्कोर पर ऑल आउट हो गई, मान लीजिए अगर उन्होंने डेढ़ सौ से दो सौ के बीच किया, तो समर विक्रमा की बैटिंग आने के चांसेस थोड़े से कम है। और अगर आ भी जाती है तो बीस तीस रन पे नॉट आउट रहेंगे। फिर इससे बेहतर है आप श्रीलंका का एक्स्ट्रा बॉलर रख लो, क्योंकि फर्स्ट बॉल में अगर जिम्बाब्वे ऑल आउट हो रही है तो बॉलर को एक्स्ट्रा रखना ज़्यादा बेहतर है। फिलहाल मेरे पास दोनों हैं। और यहाँ पे अगर और बात करें, गाम्बी के साथ तो मैं नहीं जा रहा हूँ, मधु शंका सामने आ जाएंगे, चमीरा आ जाएंगे, बहुत बड़ा रिस्क रहेगा। मैडेंडे को आप रखो, स्मॉल लीग में नहीं तो ग्रैंड लीग में ट्राई करो, क्योंकि जिम्बाब्वे की शुरुआत के विकेट्स तो गिर रहे हैं, इनकी बैटिंग आएगी थर्ड डाउन फोर्थ डाउन, वहाँ पे थोड़ा संभल के खेल के तीस चालीस रन वाली पारी खेल के दे सकते हैं। चलिए बैटिंग सेक्शन से बात करें, निशंका टीम में, बर्ल टीम और असलंका टीम में, ठीक है। असलंका की चॉइस है, फर्स्ट बैट आ रही है तो ही है, पीछे बैटिंग आ रही है वही बात है भाई, चेजिंग में ज़्यादा बड़ा स्कोर अगर नहीं हुआ तो मौका नहीं मिलेगा, तो चेजिंग में ड्रॉप कर सकते हो। इसके अलावा क्रैग इरविन एक अच्छी चॉइस रहेंगे।
लेकिन वही है यार, शुरुआत में वन डाउन आ रहे हैं, प्रॉब्लम तो यही है। और सामने मधुशंका का फॉर्म बहुत अच्छा चल रहा है, श्रीलंका की पिचेस के ऊपर मैच है, इसलिए मैं थोड़ा श्रीलंका के ज़्यादा प्लेयर्स को ट्राई कर रहा हूँ। तो इरविन फिलहाल नहीं है मेरी टीम के अंदर। बाकी सेवन प्लस फोर कॉम्बिनेशन में अगर आपको जाना है, अगर आप वहाँ पे जा रहे हैं जैसे हम कुबेरा में खेलते हैं, तो वहाँ तीन बैट्समैन कंपलसरी होंगे, फिर थर्ड बैट्समैन आप इरविन के साथ जा सकते हो। चरित असलंका की बात करें, बता ही दिया मैंने, फर्स्ट बैट आ रही है तो ही टीम के अंदर है। और अविष्का फर्नांडो रख सकते हो, इस प्लेयर को रख सकते हो, अच्छा प्लेयर है। और अगर खिला रही है टीम, जैसे कि जो लाइनअप मेरे पास अभी अवेलेबल है उसमें तो खेल रहे हैं, तो फिर आप थोड़ा सा सोच सकते हैं फर्स्ट बैट के अंदर, ठीक है। इसके अलावा बाकी कोई उतनी बेहतर चॉइस नज़र नहीं आ रहा है तो हम बात नहीं करेंगे। फिलहाल मैंने असलंका को ले लिया है। वो ऑलराउंडर सेक्शन से बात करें, सिकंदर रजा हमारे पास है और हसरंगा हमारे पास, दोनों कंपलसरी हर कंडीशन के अंदर, दोनों बॉलिंग भी करेंगे और बैटिंग रजा के थोड़े ज़्यादा चांसेस रहेंगे। इसके अलावा वेला लागे अगर आपको नहीं रखना चरित असलंका को, अगर फर्स्ट बैट श्रीलंका की नहीं है, फर्स्ट बॉल है, तो फिर आप वेला लागे को रख रख, रख सकते हो चरित असलंका की जगह, ठीक है। फिलहाल मैंने असलंका को लिया हुआ है। शनाका का फॉर्म रिसेंट खराब है और मैचेस खेले भी नहीं है, तो हम नहीं जा रहे हैं उसके साथ। बॉलिंग सेक्शन से बात करें तो मधुशंका टीम में एनगरावा, तीक्ष्णा और मुजरवानी, चारों के साथ मैं जा रहा हूँ। चमीरा थोड़ा इंजरी से वापस आ रहे हैं, थोड़ा कंसर्न रहेगा। बाकी फर्स्ट बॉल आ रही है तो वो डेथ ओवर्स भी डालते हुए नजर आ सकते हैं। थोड़ा सोचना सोचने वाला होगा कि डेथ तक मैच जा भी रहा है कि नहीं जा रहा है। तो शुरुआत में जिन बॉलर्स को थोड़ी ज़्यादा प्रेफरेंस मिलती है उनको आप टीम में रखें। और शुरुआत में आपको पता है तीक्ष्णा बॉलिंग करने आते हैं, मधुशंका भी कंफर्मेशन से आने ही वाले हैं। तो अगर दोनों तीन तीन चार चार विकेट ले गए तो फिर चमीरा के पास हल्का सा कम मौका रहेगा, इसलिए मैं उस कंडीशन के अकॉर्डिंग जा रहा हूँ तीक्ष्णा और मुजरवानी के साथ। बाकी जो मैंने आपको ऑप्शन दिया है ना असलंका, असलंका की जगह या तो आप वेला लागे को रख लो, या आपको अगर वेला लागे को नहीं रखना है तो फिर चमीरा को रख सकते हो। बाकी चेसिंग अगर श्रीलंका की आ रही तो एक सम, समर विक्रमा को ड्रॉप करके एक, एक और एक्स्ट्रा बॉलर आप जा सकते हो, ठीक है। I hope आप समझ गए, कंफ्यूज नहीं हुए। अगर कोई कंफ्यूजन है ना तो कमेंट सेक्शन में भी आप पूछ सकते हो। बाकी टेलीग्राम आप ज्वाइन हो ही चुके हो, वहाँ पे सारा कंफ्यूजन मैं आपको दूर कर दूंगा, ठीक है। कैप्टन मैंने किया सिकंदर रजा को, वाइस कैप्टन में जा रहा हूँ हसरंगा के साथ, और यही बेहतर चॉइस है क्योंकि सिकंदर रजा उनकी टीम के लिए इंपॉर्टेंट है और बैटिंग भी टू डाउन है। हसरंगा की बैटिंग आने के चांसेस कम है। बॉलिंग से पूरे दस ओवर हसरंगा के कंफर्म है। सिकंदर रजा सात से आठ ओवर्स के आसपास डाल सकते हैं और हो सकता है दस ओवर्स भी डाल दें। तो सिकंदर रजा के पास थोड़ा ज़्यादा मौका है, प्लेयर भी काफ़ी अच्छा है, इसलिए उनको मैं कैप्टन कर रहा हूँ। अगर आपको रिवर्स करना है तो आप रिवर्स भी कर सकते हैं। तो फिलहाल कुछ इस तरीके की टीम है। बाकी जो फाइनल टीम होगी, अपडेटेड टीम रहेगी, वो आपको टेलीग्राम पे मिलेगी, ज्वाइन कर लो, डिस्क्रिप्शन में भी लिंक है, कमेंट सेक्शन में भी है। बाकी वीडियो अगर आपको हेल्पफुल लग रहा है, पसंद आ रहा है, तो वीडियो को लाइक करके चैनल को आप सब्सक्राइब कर सकते हैं।